chath pe kheti happy खेती।
ये हम हैं। ये हमारी छत है।
ये हमारी खेती हो रही है।
खेती हो रही है।
हाय ऑल टाइटल और थंबनेल से आपको पता चल गया होगा कि हम लोग आज बनाने वाले हैं tripod जो कि हम वेस्ट मटेरियल से बनाएँगे। वैसे मैं मार्केट से tripod ला सकती थी, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल रहा था और ऑनलाइन में मुझे थोड़ा सा रिलायबल नहीं लगता कि कैसा प्रोडक्ट आएगा, क्या आएगा। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना घर पे ही कुछ बनाया जाए, क्योंकि काफ़ी बार ना मुश्किल होती है जब दोनों हाथ इंगेज करने होते हैं वीडियो बनाने के लिए। तो मैंने सोचा कुछ ऐसे ही बस शॉर्टकट में कुछ बना लेते हैं अच्छा सा। तो उसके लिए मुझे सबसे अच्छा लगा कि कुछ वेस्ट मटेरियल हो उसको यूज़ करते हैं। तो मैंने छत पे एक trellis बनवाया था, बेड़ा या मचान कुछ भी कह लो, उसका वीडियो भी शेयर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है। तो जब वो बनवाया था तब कुछ टुकड़े बांस के मेरे पास बच गए थे, फटे हुए बांस के नहीं थे, पूरा जो गोटा बांस के कुछ टुकड़े मेरे पास बच गए थे। ये देखिए बिल्कुल गोल ही है बांस। तो इनको देखकर मुझे एकदम से स्ट्राइक हुआ क्यों ना इनको यूज़ किया जाए और इनसे बनाया जाए tripod. तीनों बांस के टुकड़े हैं, लकीली फॉर्चुनेटली तीनों अलग अलग साइजेस के थे। और ये जो सबसे छोटा वाला है ये तो बहुत छोटू और क्यूट सा टुकड़ा है बांस का। और जो सबसे बड़ा वाला जो बांस का टुकड़ा है वो अप्रॉक्स तीन तीन फीट से थोड़ा सा ज़्यादा होगा। और जो ये वाला जो ये है ना ये तीन फीट अप्रॉक्स होगा। और इसके बाद वाला जो है ये दो फीट जितना है और ये तो बिल्कुल छोटू सा है। तो तीनों मुझे तीन साइजेस के लिए एकदम परफेक्ट लगे, क्योंकि diy करने के टाइम पे यही होता है कि उसको हम लोग ऊपर नीचे जो सिस्टम होता है करने का उस टाइम पे थोड़ा प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये तीन साइजेस के बांस थे, तो ये भी हम लोगों के लिए बहुत एक अच्छी बात रही है। तो मैंने फिर सोचा कि इन तीनों को ही यूज़ करके हम बनाते हैं। गार्डन में जब इस तरह का कोई tripod हम रखेंगे तो वो बहुत ब्यूटी भी बढ़ाएगा और काफ़ी काम भी आएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, इससे tripod बनाते हैं। और आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा प्लीज़ कि आप लोगों को ये tripod कैसा लगा, क्या आप भी बनाना चाहेंगे इस तरह का कोई tripod. हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले सबसे छोटे वाले बांस के टुकड़े से। सबसे ज़्यादा यही काम आने वाला है एज tripod, क्योंकि इसकी साइज़ बहुत परफेक्ट है। इसको पहले आपको स्टार्ट करने से पहले आपको इसको मार्क करना है कि कहाँ आपको ये मोबाइल को अपना सेट करना है। तो सेंटर ही होगा जो परफेक्ट पोजीशन होगा मोबाइल को सेट करने के लिए। तो हम सेंटर का दोनों कोने पे हम लोग मार्क कर लेंगे जहाँ हम लोगों को कट लगाना है। और इस तरह का कोई भी आप शार्प जो आरी होती है, कोई ब्लेड होती है जिससे ये कट जाए तो आप ले लीजिए। अगर आप खुद से काट सकते हैं तो वेल एंड गुड है, अगर आप नहीं काट सकते तो आप किसी को हेल्प ले लीजिए, क्योंकि बहुत छोटा सा काम है, बहुत फ्यू मिनट्स लगते हैं इस काम में, तो आप किसी की हेल्प लेके भी ये बांस काट सकते हैं। तो इस तरह से हम तीन बांस के टुकड़ों में तीनों में ही इस तरह का कट लगाएंगे।
फाइनली थोड़ी सी मेहनत के बाद तीनों बांस के टुकड़ों में अच्छे से हमने कट लगा दिया है। कट लगाते टाइम आप ध्यान रखें कि आपके जो मोबाइल का साइज़ है उससे आप कट को थोड़ा सा ज़्यादा रखें। हमने क्यों ज़्यादा रखना है कट को, ये मैं वीडियो में आपको आगे दिखाऊंगी, तो आप पूरा एंड तक देखिए। हम पूरा प्रोसीजर आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाते रहेंगे। ये जो tripod है आपको सच मानिए बहुत पसंद आने वाला है, तो आप वीडियो में हमारे साथ बने रहिए। अभी बहुत कुछ बाकी है आपको दिखाना इस tripod के बारे में। अभी तो सिर्फ स्टार्ट हुआ है, हमने कट लगाया है, अब आएगा इसकी डेकोरेशन का पार्ट। एक गार्डनर के पास बांस के अलावा और डेकोरेशन के लिए क्या मिल सकता है, रस्सियाँ, क्योंकि जिसके पास जो अवेलेबल हो वो उसी चीज़ को यूज़ करे। मेरे पास रस्सियाँ हैं तो मैं उसी से डेकोरेट करती हूँ। इनको डेकोरेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मोटी वाली नारियल की रस्सी। अभी कोविड के टाइम पे जितना हो सके मार्केट जाना मैं अवॉइड करती हूँ, जहाँ नेसेसरी ना हो वहाँ नहीं जाती। तो डेकोरेशन के लिए मेरे पास थी ये नारियल की रस्सी, और वैसे भी मुझे बहुत देसी और ऐसी ऑर्गेनिक चीज़ें अच्छी लगती हैं टेरेस में। आपने पहले भी देखा हो मैं काफ़ी बैम्बू और केन वगैरह यूज़ करती हूँ मेरे टेरेस पे। और इस तरह का कोई tripod अगर हम यूज़ करते हैं तो वो यूज़फुल भी होता है और शो पीस भी बनता है बहुत अच्छा हमारे टेरेस के लिए। तो आप लोग प्लीज़ मुझे बताते रहिए कमेंट में कि आप लोगों को ये कैसा लग रहा है। पूरा एंड तक देखिएगा, हम इसको और भी डेकोरेट करने वाले हैं आगे, बहुत सिंपल सिंपल चीज़ों से और बहुत ईजीली। मैं बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं कर सकती इन चीज़ों के लिए क्योंकि मुझे गार्डन में बहुत टाइम देना होता है, काफ़ी काम होता है। तो ये जो मैंने बनाया है ये एक ही दिन में बनाया है और बहुत जल्दी बन गया था, बहुत ज़्यादा टाइम इसमें लगता भी नहीं है। आप कैसे भी रस्सियाँ लगा सकते हैं, अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर है। मैंने बस ऐसे ही रैंडम जहाँ मेरा मन किया वहाँ लगा दिया। तो पूरा कंप्लीट करके रस्सियाँ लगा के फिर आपसे मिलते हैं। डेकोरेशन के लिए हम बनाएंगे थोड़े से फ्लावर्स। फ्लावर्स मतलब बस ऐसे ही सिंपल बहुत बेसिक स्पाइरल्स बना रहे हैं हम लोग। देखिए ये पाट की जो पतली वाली रस्सी होती है वही हम लोग यूज़ कर रहे हैं। बहुत इजी है, इस तरह से बस आप घुमाकर इसके स्पाइरल्स बना लीजिए। इसको हम लोग एज फ्लावर कह लो या कुछ भी कह लो, बस हम लोग इनको डेकोरेशन के लिए यूज़ करेंगे। बहुत फ्यू सेकेंड्स में ही ये बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम इनमें नहीं लगता। तो इस तरह से आप हाथ में अच्छे से पकड़ के इसको राउंड पूरा रैप कर ले और इसको भी स्टिक करने के लिए हम लोग वही ग्लू स्टिक का ही यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से आप ग्लू स्टिक से यूज़ करके इसके सेंटर में भी आपको थोड़ा सा ग्लू स्टिक लगाना है ताकि ये खुल ना जाए लगाने के बाद। तो ये जो फ्लावर्स है मुझे बहुत अच्छे लगते हैं पर्सनली, तो आप भी मुझे बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। अगर आप लोग बनाएंगे तो मेरे साथ प्लीज़ शेयर करिएगा इंस्टाग्राम पे या मेरे फेसबुक पेज पर, जिनका लिंक भी मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इनको ग्लू स्टिक लगाने के बाद सेंटर में आप उसको फ्लोर पे अच्छे से चिपका दें और उसके बाद आप इस तरह से उठाएंगे तो आप देखेंगे कि ये ना बहुत अच्छे से चिपक जाते हैं। और जो पीछे ग्लू हमने लगाया है वो काफ़ी अच्छे से पूरा पेस्ट हो जाता है, बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। देखें कितने अच्छे से ग्लू ये चिपक गया है। तो इस तरह से जब ग्लू लगा देंगे उसके बाद इसको फ्लोर पे स्टिक करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से आपके जो ये स्पाइरल्स हैं ये बहुत नीट बनेंगे और नीचे से बिल्कुल प्लेन रहेंगे। तो आप किसी प्लेन सरफेस में भी लगाएंगे इसको तो बिल्कुल भी अनइवन से आपको नहीं लगेंगे। देखिए बहुत ईजीली ये बहुत सुंदर से ये स्पाइरल बन जाते हैं फ्लावर्स। तो ऐसे मैंने बहुत सारे बनाकर कलेक्ट करी है। तो चलिए अब हम इनको tripod के ऊपर लगाते हैं, किस तरह से हम इनको लगाएंगे। ये सबसे छोटे वाला tripod है। इसको अगर आप ध्यान से देखें तो इस बांस का जो कलर है ना वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो मुझे लगा इस पर रस्सियाँ ना लपेट कर इस पर सिर्फ ये स्पाइरल्स लगाते हैं तो ये ज़्यादा क्यूट और स्वीट सा लगेगा। तो मैंने इनमें सिर्फ ऐसे ही रैंडम इन फ्लावर्स को स्टिक कर दिया, बहुत ज़्यादा इसको डेकोरेट नहीं किया है। और ये इसी तरह से मुझे अच्छा लग रहा था। प्लीज़ आप लोग भी बताइएगा कि तीनों में से कौन सा tripod आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। एंड में मैं आपको तीनों कंप्लीट करके इनका तीनों का पूरा व्यू दिखाऊंगी और उसके बाद मैं इन तीनों tripod को यूज़ करके भी आपको दिखाऊंगी कि मैंने सिर्फ ये ऐसे ही दिखाने के लिए diy के लिए tripod नहीं बनाया है, बल्कि मैं एक्चुअली में इसको यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है किसी के लिए भी। तो मीडियम वाला tripod था, उसमें हमने बहुत कम फ्लावर्स लगाए हैं क्योंकि उसमें ऑलरेडी हमने टॉप और बॉटम में काफ़ी सारी रस्सियाँ उसमें लपेट दी है नारियल की, तो बिल्कुल जो सेंटर है थोड़ा सा खाली लग रहा था, तो बस उतनी दूर में ही हमने इन फ्लावर्स को लगाया है क्योंकि ओवरडू किसी भी चीज़ में अच्छा नहीं लगता है। तो अभी देखते हैं उसका ओवरऑल लुक जो है वो कैसा आता है। फाइनली तीनों tripod बनकर तैयार हो गए हैं कुछ ही घंटों में। अगर आपको कुछ कमी लग रही हो इनमें तो ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे ये ऐसे ठीक लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं। छोटा वाला tripod देखें सबसे ज़्यादा क्यूट लग रहा है और मीडियम वाला भी बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। बहुत ही ब्यूटीफुल एक नेचुरल इसका बांस का जो लुक है वो आ रहा है। चलिए अब हम इसको यूज़ करके भी दिखाते हैं कि ये कितना यूज़फुल है। अब आपको समझ आया होगा कि मैंने क्यों बोला था गैप ज़्यादा रखने के लिए। अगर वो गैप कम होगा और मोबाइल उसमें अगर प्रॉपरली फिट होगा तो उसके स्क्रीन को टच होगा और उसका जो स्क्रीन को यूज़ करने का जो तरीका होता है, क्लिक होता है, वो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर उसमें ऑलरेडी वो फिट हो जाएगा और बांस अगर स्क्रीन को टच करेगा तो थोड़ा गैप ज़्यादा रहेगा तो आप इजीली स्क्रीन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और इसको मूव करने के लिए आप बस इस बांस को बहुत ईजीली रोटेट कर दें, बहुत ही हल्का है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती और इसमें मोबाइल गिरने का डर भी नहीं है। बहुत अच्छा इसका ग्रिप है और बांस भी जो है वो ऐसे जल्दी से नहीं गिर जाता है कि आपका मोबाइल गिर जाएगा इस पे से। तो थोड़ी देर आपको जब काम होता है तो आप आराम से इसमें tripod लगा के अपना काम कर सकते हैं और बाद में इसको ऑफ कर दीजिए। जो मीडियम हाइट वाला मेरा tripod है वो मुझे लगता है मेरे सबसे ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि वो अगर मैं फ्लोर पे बैठकर भी वर्क कर रही हूँ तभी भी वो यूज़ कर सकते हैं और जब उसको पॉट्स वगैरह में वर्क करूँगी तभी भी उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ये tripod जो है ये मेरे ज़्यादा काम आने वाला है।
जो ये सबसे छोटा वाला tripod है, ये मेरे बच्चों के बहुत काम आ रहा है online classes में, ट्यूशन्स में, वीडियोस देखने में। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये tripod का DIY कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। हैप्पी खेती, बाय।